खबरनामा के प्रायोजक हैं सीतापुर शिक्षा संस्थान ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस, रसोरा, सीतापुर।
नमस्कार, आप देख रहे हैं eye india और मैं बबीता सिंह और सीतापुर की सुर्खियों वाले खबरनामे का आगाज दिन भर की बड़ी खबरों के साथ। कांवड़ यात्रा की अनुमति पर सुप्रीम कोर्ट ने यूपी सरकार से मांगा जवाब। तीन दिवसीय दौरे पर लखनऊ पहुँची प्रियंका गांधी, चढ़ा सियासी पारा। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बोले, ऑस्ट्रेलिया तक हुई यूपी सरकार की प्रशंसा। सूबे में विकास विभाग के छाछठ खंड विकास अधिकारियों के हुए तबादले। झमाझम बरसात ने गर्मी से दिलाई राहत, फसलों को फायदा, किसान खुश। वैभव त्रिपाठी बने नगर पालिका सीतापुर के नए अधिशासी अधिकारी। 17 जुलाई को होगी जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति की बैठक। दिन दहाड़े लाखों की लूट का पर्दाफाश, दो लुटेरों को किया गया गिरफ्तार। सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश में कांवड़ यात्रा की अनुमति को लेकर सुनवाई करते हुए यूपी सरकार को सांकेतिक कांवड़ यात्रा आयोजित करने पर पुनर्विचार के निर्देश दिए हैं। शीर्ष अदालत ने सोमवार तक यूपी सरकार को जवाब देने को कहा है।
जस्टिस रोहिंग्टन एफ नरीमन की पीठ ने कहा कि महामारी देश के सभी नागरिकों को प्रभावित करती है, इसलिए सामूहिक यात्रा की अनुमति नहीं दी जा सकती है। वहीं सुनवाई के दौरान यूपी सरकार ने कहा कि उसने कंटेनर के जरिए श्रद्धालुओं को गंगाजल मुहैया कराने का निर्णय लिया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट इससे सहमत नहीं दिखा। यूपी में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी दल माहौल बनाने लगे हैं। कांग्रेस भी पूरी ताकत के साथ इस चुनाव मैदान में उतरने का मन बना चुकी है। चुनाव को लेकर रणनीति बनाने और उस पर चर्चा के लिए प्रियंका गांधी शुक्रवार को लखनऊ पहुंच गई। अगले तीन दिनों तक कार्यकर्ताओं से चर्चा करेंगी प्रियंका गांधी। लखनऊ एयरपोर्ट से सीधे हजरतगंज स्थित गांधी प्रतिमा पहुंची, जहां उन्होंने राष्ट्रपिता की मूर्ति पर माल्यार्पण किया। उन्होंने यहां प्रदेश में फैले जंगल राज, पंचायत चुनाव में हुई हिंसा, महिला उत्पीड़न, ध्वस्त कानून व्यवस्था के खिलाफ दो मिनट का मौन भी रखा। इसके बाद बैठक के लिए पार्टी कार्यालय रवाना हो गईं। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश की राज्य कार्यकारिणी को संबोधित किया। विपक्ष पर निशाना साधते हुए उन्होंने कार्यकर्ताओं को चुनाव के लिए जुट जाने का संदेश दिया। उन्होंने कहा, उत्तर प्रदेश कुछ साल पहले भ्रष्टाचार, जातिवाद, भाई भतीजावाद की जंजीर में जकड़ा था, मगर बीते चार सालों की बात की जाए तो प्रदेश अब इस महामारी से बाहर निकलकर देश को लीड करने वाला प्रदेश बन गया है। नड्डा ने कहा कि उत्तर प्रदेश की प्रशंसा सिर्फ देश में ही नहीं बल्कि ऑस्ट्रेलिया तक में हुई। यह साबित करता है कि देश में किस तरह से सीएम योगी ने कोरोना काल में प्रबंधन किया। सीतापुर में शुक्रवार की दोपहर मौसम का मिजाज एकाएक बदल गया। आसमान में काले बादलों ने डेरा जमा लिया और ठंडी हवाएं चलने लगी। देखते ही देखते बादल झूमकर बरसने लगे। झमाझम बारिश ने लोगों को भीषण गर्मी से राहत दिलाई। वहीं फसलों के लिए यह पानी अमृत बनकर बरसा। बारिश से फसलों को फायदा देख किसानों के चेहरे खिल उठे। मौसम वैज्ञानिक इसे मानसून का आगाज मान रहे हैं। लगभग एक घंटे बाद बारिश रुक गई, लेकिन बादलों की आवाजाही आसमान में शाम तक होती रही। मौसम विभाग ने 18 से 21 जुलाई तक भारी बारिश की चेतावनी देते हुए अलर्ट जारी किया है। शासन ने सूबे में स्थानीय निकाय के 15 अफसरों के तबादले किए हैं। नगर पालिका सीतापुर के अधिशासी अधिकारी गुरु प्रसाद पांडे वाराणसी स्थानांतरित कर दिए हैं। पांडे नगर निगम वाराणसी का चार्ज संभालेंगे। नगर निगम गोरखपुर के अधिशासी अधिकारी वैभव त्रिपाठी को सीतापुर पालिका में नई तैनाती दी गई है। पंचायत चुनाव संपन्न कराने के बाद यूपी में अफसर कर्मचारियों की तबादला एक्सप्रेस दौड़ पड़ी है। योगी सरकार ने सूबे में विकास विभाग के करीब छाछठ खंड विकास अधिकारियों के तबादले किए हैं। तबादला सूची के मुताबिक फतेहपुर के ऐश्वर्य यादव को सीतापुर, प्रतापगढ़ के प्रतीक को सीतापुर भेजा है।
इसी प्रकार सीतापुर के संदीप कुमार को बहराइच, बरेली के प्रणय कुमार को सीतापुर, अलीगढ़ के आत्मप्रकाश रस्तोगी को सीतापुर, महोबा के रजनीश शुक्ला को सीतापुर, बदायूं के अवध प्रताप सिंह को सीतापुर, सीतापुर के राजकुमार को बलिया स्थानांतरित किया गया है। जिलाधिकारी विशाल भारद्वाज एवं पुलिस अधीक्षक आरपी सिंह ने श्रवण मास के दृष्टिगत कांवड़ सेवा समिति के प्रतिनिधियों, शिव मंदिरों, धार्मिक स्थलों से प्रतिनिधियों एवं धर्मगुरुओं के साथ बैठक की। इस दौरान कांवड़ यात्राओं एवं मंदिरों में पूजा आदि के दौरान कोरोना वायरस से बचाव के लिए किए जाने वाले उपायों पर विस्तार पूर्वक चर्चा की गई। सभी ने कोविड कोविड की विषम परिस्थितियों को देखते हुए आयोजनों को सीमित करने और कांवड़ यात्रा आदि न निकालने जाने पर सहमत व्यक्त की है। बैठक में ADM Vinay Kumar Pathak, ASP NP Singh, नगर मजिस्ट्रेट पूजा मिश्रा, एसडीएम सदर अमित भट्ट, सीओ सिटी पीयूष सिंह समेत मंदिरों के प्रतिनिधि मौजूद थे। खेल साक्षरता प्रसार वाहन सीतापुर के सिंहपुर गांव पहुंचा। वाहन में लगी एलसीडी स्क्रीन पर ग्रामीणों को खेल के ऊपर बनी तीन डॉक्यूमेंट्री फिल्म दिखाई गई। साथ ही sports a way of life संस्था के अध्यक्ष डॉक्टर कनिष्क पांडे ने इन ग्रामीणों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित किया। उन्होंने ओलंपिक खेलों के बारे में बताया तो ही साथ ही खेलोन्मुख करने के लिए प्रोत्साहित भी किया। यह खेल साक्षरता प्रसार वाहन पंद्रह अर्जुन पुरस्कार विजेताओं द्वारा गाजियाबाद से 9 जुलाई को लखनऊ के लिए रवाना किया गया है। प्रधान रोहित सिंह ने sports a way of life के अध्यक्ष को खेल साक्षरता मुहिम करने पर साधुवाद दिया। इसके साथ ही जिलाधिकारी को खेल के लिए अनुकूल माहौल बनाने के लिए अपनी मांगों का ज्ञापन सौंपा। सीतापुर में कोरोना के दो नए कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। एक शहरी तो दूसरा ग्रामीण इलाके में मिला है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से जारी रिपोर्ट के मुताबिक मरीज सीतापुर शहर तो दूसरा परसेंडी इलाके का रहने वाला है। 21 से 55 साल तक का एक तथा 55 साल से ऊपर का एक मरीज मिला है। कोविड का प्रकोप लगातार जारी रहने से स्वास्थ्य विभाग द्वारा सतर्कता बरतने के निर्देश जारी किए गए हैं। नगर पालिका मिश्रिख नैमिषारण्य में वेतन, पीएफ व अन्य समस्याओं को लेकर सफाई कर्मचारी पिछले चार दिनों से हड़ताल पर हैं। लिहाजा नगर में हर तरफ गंदगी बिखरी पड़ी है। सफाई व्यवस्था चौपट होने से नागरिकों को काफी दिक्कतें उठानी पड़ रही हैं। सफाई कर्मचारी सुरेश चंद व अनूप कुमार ने बताया, पिछले तीन महीने से वेतन नहीं मिला है, जिस कारण वह आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। इससे क्षुब्ध होकर हड़ताल पर चले गए हैं। पालिका परिसर में एकत्रित हड़ताली कर्मचारियों ने नारेबाजी करते हुए प्रदर्शन किया। इस मौके पर गिरजा स्वरूप, अमन कुमार, राजकुमार, राहुल, सुरेश चंद, सचिन कुमार, सुनील कुमार आदि मौजूद थे।
सेवता विधायक ज्ञान तिवारी ने कहा, भारतीय राजनीति को नई दिशा देकर देश और जनता के उत्तरोत्तर विकास एवं समृद्धि में समर्पित भाव से कार्य करना भाजपा कार्यकर्ता राष्ट्र धर्म समझते हैं। रेउसा में भाजपा कार्यकर्ताओं की बैठक के दौरान विधायक ने कहा कि भाजपा पंडित दीनदयाल उपाध्याय के दर्शन का अनुसरण करते हुए देश व समाज के उत्थान में समर्पित भाव से काम कर समाज के अंतिम पंक्ति में खड़े व्यक्ति के लिए सतत प्रयास करती रहती है। गांवों में टीकाकरण अभियान तेज करने और इसके लिए लोगों को प्रेरित करने को लेकर भाजपा पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं से गांव-गांव जागरूकता फैलाने की बात कही। इस मौके पर मंडल अध्यक्ष, सेक्टर बूथ सहित भारी तादाद में बीजेपी कार्यकर्ता मौजूद थे। वक्त हो चला है एक छोटे से ब्रेक का, आप देखते रहिए खबरनामा।
स्टडी आईएएस लखनऊ में ही सिविल सेवा की तैयारी के लिए एक बेस्ट फैकल्टी के साथ एक मॉडर्न कैंपस उपलब्ध करा रहा है। अब स्टूडेंट बारहवीं के बाद ही आईएएस और पीसीएस की तैयारी कर सकते हैं। इसमें बारहवीं के बाद आप ग्रेजुएशन करते हुए जो छात्र हैं वो आईएएस की परीक्षा के लिए तैयार किए जाते हैं। अगर आप ग्रेजुएशन कर चुके हैं तो आप हमारे स्पेशल बैच में आईएएस और पीसीएस की तैयारी कर सकते हैं। स्टडी आईएएस स्टूडेंट के रहने और खाने की व्यवस्था भी उपलब्ध कराता है, जिससे वो अपना पूरा समय सिर्फ पढ़ने के लिए यूज कर सके। अधिक जानकारी के लिए आप कॉल करें nine five one seven one seven one seven double three पर।
मिशन प्रेरणा के लक्ष्य को अभिभावकों तथा पहुँचाने तथा प्रेरणा साथी को प्रेरित करने के उद्देश्य से खंड शिक्षा अधिकारी लहरपुर रणजीत कुमार ने ग्राम सभा खैरुल्लापुर के प्राथमिक विद्यालय ईरापुर पर संचालित मोहल्ला कक्षा का अवलोकन किया। इस दौरान मिशन प्रेरणा से जुड़े सभी घटकों को ऑनलाइन शिक्षण की उपयोगिता के बारे में जानकारी दी। शिक्षक उमेश चंद वर्मा एवं सरोज वर्मा ने रीड अलोंग ऐप, ई पाठशाला ऐप तथा दीक्षा ऐप के बारे में विस्तार से जानकारी दी। संकुल शिक्षक रामचंद्र वर्मा ने रेडियो और दूरदर्शन पर प्रतिदिन प्रसारित होने वाले शैक्षिक कार्यक्रमों के बारे में बताया। इस मौके पर शिक्षक अनवर अली, रामावती, राजीव कुमार आदि मौजूद थे। शहर के लालबाग पार्क स्थित हिंदी सभा के तत्वाधान में स्वर्गीय बिशंभर नाथ मल्होत्रा द्वारा स्थापित समाज सेवा संघ पुस्तकालय प्रत्येक दिन साय पाँच बजे से छह बजे तक खुलेगा। पूर्व की भांति मंगलवार को बंद रहेगा। संस्थान अध्यक्ष पूर्व चेयरमैन नगर पालिका परिषद सीतापुर आशीष मिश्रा, महामंत्री रजनीश मिश्रा, अरुणेश मिश्रा के अथक प्रयासों से पुनः इस पुस्तकालय को खोला गया है। वर्तमान पुस्तकालय प्रभारी उदय प्रताप द्विवेदी की उपस्थिति में पाठक विकास कुमार कश्यप, परमेश मिश्रा, चंद्र प्रभा त्रिवेदी ने आशीष वाजपेयी तथा हिमांशु सिंह द्वारा भेंट किए गए समाचार पत्र का पठन किया। सदना थाना इलाके में बैंक मित्र से दिन दहाड़े लूट की घटना का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पकड़े गए दो लुटेरों में एक नाबालिग है, जबकि एक अन्य फरार अभियुक्त की सरगर्मी से तलाश जारी है। एएसपी दक्षिणी एनपी सिंह ने बताया, बैंक से मिले सीसीटीवी फुटेज व अन्य सबूतों के आधार पर पवन पुत्र रामकुमार निवासी नरबीरपुर थाना सदना व एक अन्य 16 वर्षीय बाल अपचारी को गिरफ्तार कर उनके कब्जे से लूटे गए एक लाख ग्यारह हजार चार सौ रुपए, बैंक मित्र की पासबुक व घटना में प्रयुक्त बाइक तथा एक तमंचा कारतूस बरामद किया है। वारदात में शामिल एक अन्य अभियुक्त मनीष पुत्र राजेंद्र निवासी बीरपुर की तलाश जारी है। घटना का खुलासा करने वाली टीम में संजीव कुमार, एएसआई देवेंद्र सिंह, शिव सिंह यादव, आरक्षी विनीत सिंह, सोहन सिंह तथा संत कुमार शामिल थे, जिन्हें आईजी रेंज द्वारा पच्चीस हजार रुपए के इनाम से पुरस्कृत किया गया है। विकास खंड कसबंडा के कंपोजिट विद्यालय डोभा में 180 बच्चों को बैग वितरण किया गया। शासन द्वारा निर्गत खाद्यान्न वितरण की स्लिप प्रधानाध्यापक अंबुज श्रीवास्तव ने प्रदान की। कोविड के चलते अभी तक विद्यालयों में बच्चों को नहीं बुलाया जा रहा है, लेकिन शासन द्वारा दी जाने वाली सारी सुविधाएं बच्चे व उनके अभिभावकों तक पहुंचाई जा रही हैं। इस मौके पर अनुदेशक संघ के ब्लॉक अध्यक्ष राघवेंद्र सिंह, गरिमा मिश्रा, सचिन कुमार, प्रिया सेन, कमलेश कुमार, पिंकी लता, अनुदेशक जुबिना बानो आदि मौजूद थीं। संयुक्त मोर्चा संघ नगर पालिका परिषद सफाई कर्मचारी यूनियन सीतापुर द्वारा पालिका प्रांगण में बैठक आयोजित की गई। सफाई कर्मचारियों की मुख्य मांगों में मृतक आश्रितों की नौकरी, संविदा कर्मचारियों का ईपीएफ भुगतान, स्थायी कर्मचारियों का एसीपी व कई अन्य बिंदु शामिल हैं, जिन पर पालिका अध्यक्ष का रुख सकारात्मक होने के बावजूद पालिका प्रशासन ध्यान नहीं दे रहा है। निर्णय लिया गया है कि शीघ्र ही उनकी समस्त लंबित मांगे नहीं मानी जाती हैं तो आंशिक हड़ताल की जाएगी। फिर भी सुनवाई नहीं हुई तो सफाई व्यवस्था पूरी तरह ठप कर दी जाएगी। बैठक में संरक्षक व सभासद धीरज पांडे, संतोष वाल्मीकि, गोपाल कृष्ण, अमन कुमार, राजकुमार लाला, महेंद्र पाल, रमेश कुमार, प्यारेलाल, मनोज पावन, दिलीप कुमार, तुफैल, जहीर हाफिज, प्रमोद सिंह, विनोद विकट, मनोज कुमार आदि मौजूद थे। लहरपुर तहसील परिसर में बार एसोसिएशन की बैठक बार भवन में एसोसिएशन के अध्यक्ष जवाहरलाल मिश्र की अध्यक्षता में संपन्न हुई, जिसमें अधिवक्ताओं की 18 दिन से चल रही हड़ताल के बारे में चर्चा की गई। इसको लेकर अधिवक्ताओं ने भारी रोष व्यक्त किया। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया आगामी 19 जुलाई को अधिवक्ताओं का एक प्रतिनिधि मंडल जिलाधिकारी से भेंट कर उन्हें चल रही हड़ताल और समस्याओं के बारे में अवगत कराएगा। दूसरा प्रतिनिधि मंडल भाजपा सांसद राजेश वर्मा, विधायक सुनील वर्मा से मुलाकात करेगा। इस मौके पर एसोसिएशन के महासचिव रवि वर्मा, अधिवक्ता जेडीआर रहमानी, दिनेश श्रीवास्तव, देवेंद्र पांडे, कमलेश वर्मा, हरद्वानी लाल जायसवाल, श्रवण कुमार जायसवाल आदि मौजूद थे। सीतापुर के मुख्य विकास अधिकारी अक्षत वर्मा ने बताया कि जिला विकास समन्वय एवं निगरानी समिति दिशा की बैठक अध्यक्ष एवं सांसद सीतापुर की अध्यक्षता में 17 जुलाई को पूर्वाह्न 11 बजे से कलेक्ट्रेट सभा कक्ष में आयोजित की गई है। बैठक में सभी सदस्यों से समय पर पहुंचने का अनुरोध सीडीओ ने किया है। ब्लॉक मिश्रिख में बड़े पैमाने पर ग्राम पंचायत अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। सोमपाल को मिश्रिख से रेवसा भेजा गया है। इनके पास छह ग्राम पंचायतें थी। श्याम कुमार को मिश्रिख से परसेंडी, कनकलता यादव को बिस्वा, विजय कुमार को पहला, मुनेंद्र कौशिक को सकरन, रजनीश कुमार सिंह को महोली भेजा गया है। सुनील कुमार वर्मा को पहला से मिश्रिख, संजीव कुमार को सकरन से मिश्रिख तथा हरीश कुमार को पिसावा से मिश्रिख में नई तैनाती दी गई है। लहरपुर कोतवाली इलाके के जगमालपुर में शुक्रवार को बकरी चराने को लेकर हुए विवाद में दो पक्ष भिड़ गए। बातचीत बढ़ी तो दोनों पक्षों की ओर से लाठी डंडे निकल आए और एक दूसरे पर भांजनी शुरू कर दी। महिलाएं भी इस दंगल में कूद पड़ीं और बालों को पकड़कर एक दूसरे को पटकनी देने की कोशिश में जुट गईं। इस दौरान किसी ने घटना का वीडियो बनाकर इसे सोशल media पर viral कर दिया। मारपीट की घटना में तीन लोगों के घायल होने की खबर है। मौके पर पहुंची पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। फाइलेरिया दुनिया की दूसरे नंबर की ऐसी बीमारी है जो बड़े पैमाने पर लोगों को विकलांग बना रही है। यह जान तो नहीं लेती है, लेकिन जिंदा आदमी को मृत के समान बना देती है। जिला मलेरिया अधिकारी अनिल कुमार मिश्रा ने बताया कि आमतौर पर फाइलेरिया के कोई लक्षण स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देते हैं, लेकिन बुखार, बदन में खुजली और पुरुषों के जननांग और उसके आसपास दर्द व सूजन की समस्या सामने आती है। इसके अलावा पैरों और हाथों में सूजन, हाथी पांव और हाइड्रोसील, अंडकोशों की सूजन भी फाइलेरिया के लक्षण हैं। चूँकि यह बीमारी मच्छरों से फैलती है, इसलिए साफ सफाई आवश्यक है। गंदगी व जलभराव न होने दें। समय समय पर कीटनाशक का छिड़काव करें। तंबौर थाना क्षेत्र के ग्राम सिकरी बेहटा में बेखौफ चोरों ने दो घरों को निशाना बनाते हुए लाखों का सामान व नकदी पार कर दी। पहले विद्याधर पुत्र शंभू दयाल निवासी के घर चोर दीवार फांद कर पहुंचे और पाँच हजार रुपए की नकदी उठा ले गए। फिर बेहटा सिकरी निवासी राकेश पुत्र कुशमेश कुमार के घर पीछे दीवार में नकब लगाकर चोरों ने कमरे में रखा 25 लीटर मेंथा, चालीस हजार की नकदी समेत जेवर उठा ले गए। थाना प्रभारी ओपी राय ने बताया कि तहरीर मिली है, मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी गई है। वहीं थाना क्षेत्र के नाउनपुरवा निवासी सुनील जायसवाल ने थाने में तहरीर देकर बताया कि गांव में एसडी वीडियोग्राफी के नाम से उनकी दुकान है, जिससे बीती रात चोरों ने एक लैपटॉप, एक कैमरा, एक हार्ड डिस्क, एक सोलर पैनल चोरी कर लिया है। सीतापुर पुलिस का अवैध शराब कारोबार पर अंकुश लगाने के लिए चलाया जा रहा चेकिंग और छापेमारी अभियान शुक्रवार को भी जारी रहा। इसी क्रम में जनपद के विभिन्न थानों की पुलिस ने अलग अलग जगहों से 110 लीटर अवैध शराब बरामद की। पुलिस ने मौके से आठ अभियुक्तों को गिरफ्तार भी किया है। यह था आज का खबरनामा। आप देखते रहिए eye india. मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
खबरनामा के प्रायोजक थे सीतापुर शिक्षा संस्थान ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस, रसेवरा, सीतापुर।